हे फ्रेंड्स, मेरा नाम है vivek और आज की वीडियो में बात करेंगे makaut एग्जामिनेशन के बारे में। तो सबसे पहले बात करेंगे makaut एग्जामिनेशन के डेट्स के बारे में। सेकंड, मैं आप लोग को सेकंड सेमेस्टर का Organizer दे दूंगा और मैं आप लोगों को यहाँ पर एक स्ट्रैटेजी बताऊंगा जिससे जो है आप लोग 9.5 CGPA plus score कर सकते हैं। जो तीनों प्रश्न है उसके जो टाइम स्पैन है मैंने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिए हैं, तो जो भी आपका प्रश्न है आप उसे देखें। फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ पर scholarship updates, exam updates, counselling updates, काफ़ी कोर्सेज और सर्टिफिकेट्स, internships सब कुछ मैं आप लोगों के लिए फ्री में लेके आता हूँ। सो यहाँ पर जो है आप लोग इस चैनल को लाइक, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे वीडियोस के लिए। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ जो एग्जाम के डेट्स हैं, तो यहाँ पर छब्बीस तारीख को आपकी फॉर्म निकलने वाली है। उसके बाद जो है एग्जाम डेट आपके अगस्त में होगी। अगस्त में आप लोग काफ़ी अच्छे से इस एग्ज़ाम को देंगे, एमसीक्यू बेस्ड होने वाली है एग्जामिनेशन, तो आपको जो है ज़्यादा चिंता करने के विषय नहीं है। आप अगर अच्छे से तैयारी करेंगे तो एग्ज़ाम जो है अच्छा होगा। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो एग्ज़ाम में आपको कैसे करना है और कैसे स्कोर करनी है वो मैं एंड में आपको बताऊँगा। सेकंड मैं आपको अपडेट दे दूँ, सेकंड सेमेस्टर का Organizer हमारी वेबसाइट पे अपलोड हो गया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सिंपल आपको लिंक पे जाना है, आपको जो भी सब्जेक्ट है आपको मिल जाएगा। यहाँ पर जो है प्रोग्रामिंग जो है प्रोग्रामिंग वो वाली जो कंप्यूटर वाली पार्ट आती है वो अपलोडेड नहीं है, वो जल्द ही अपलोड हो जाएगी। पर मैं आप लोग को एक चीज़ कहूँगा, जब भी आप इस पूरी की पूरी पीडीएफ को डाउनलोड करते हैं, पढ़ते हैं तो अच्छी बात है। काफ़ी काफ़ी आप जो आ, जब आप चैप्टर्स का नाम पढ़ेंगे तो एक चैप्टर के अंदर ही दो चार चैप्टर्स लिंक्ड होंगे, तो ऐसा भी हो सकता है कि चैप्टर्स के नाम पर एक ही पीडीएफ आपको देखने मिले, क्योंकि सारे पीडीएफ्स अच्छे हैं। यहाँ पर मैं आप लोग को एक और चीज़ कहूँ कि आप लोग जब भी आ, आ, सारे पीडीएफ्स को शेयर करते हैं तो आप मेरी पूरी क्रेडिट को ज़ीरो कर देते हैं। तो फ्रेंड्स मेरा बस एक ही रिक्वेस्ट होगा, जब भी आप आपका दोस्त को शेयर करें तो प्लीज़ हमारे लिंक्स को शेयर करें। अब चलिए फ्रेंड्स बात कर लेते हैं यहाँ पर फाइनली इंपॉर्टेंट की कि एग्जाम में आप 9.5 प्लस CGPA कैसे स्कोर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स 9.5 एक बस एक नंबर है, अगर आप इसे कम भी ले आते हैं तो भी अच्छी बात है, नहीं भी लाते हैं ज़्यादा ही कम आ जाता है तो भी अच्छी बात है, ज़्यादा ही ऊपर आ जाता है तो भी अच्छी बात है। मैं आपको गारंटी तो नहीं दे सकता कि ये सारे जो टिप्स हैं इसमें से आपको जो है फ़ायदा ही होगा, पर मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से आप जो भी टिप्स अभी सुनेंगे उससे आपको फ़ायदा होगा। सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं कि आप लोग को आपके पर्टिकुलर जो भी सेमेस्टर है उसकी Organizer पे आपको ध्यान देना है, या फिर अगर आप लोग चाहें तो आपके पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स में आप अपने टीचर्स को पूछेंगे कि आपको जो है पर्टिकुलरली कैसे एमसीक्यूज़ आ सकते हैं, तो उन एमसीक्यूज़ का एग्जाम्पल आप जो है टीचर से मांगने की कोशिश करें। अगर आपका टीचर जो है इसे फॉरवर्ड करता है तो बहुत ही अच्छी बात है, इससे काफ़ी कुछ मैच करने का चांस रहता है। पर फिर भी अगर आपका टीचर फॉरवर्ड नहीं करता, वो जो है काफ़ी खड़ूस टाइप है, तो आप जो है यहाँ पर काफ़ी वेबसाइट्स का सहारा ले सकते हैं फॉर क्वेश्चन प्रैक्टिस।
वेबसाइट्स का नाम मैं आपको बाद में बताऊंगा। सबसे पहले आपको कह दूं, आप जो अगर Organizer देख रहे हैं तो आप ऐसा भी नहीं है कि Organizer में पूरा का पूरा डूब जाइए। सबसे पहले आपको यहाँ पर Organizer के प्रीवियस ईयर्स के जो एमसीक्यूज़ आए हैं उनको प्रैक्टिस कीजिए। उनसे काफ़ी चांसेस हैं कि प्रीवियस ईयर्स के एमसीक्यूज़ को देंगे, जिससे जो है आपको काफ़ी आसानी हो। सेकंड जो है आपको यहाँ पर प्रीवियस ईयर्स के साथ शॉर्ट क्वेश्चंस लगाने चाहिए, पर लॉन्ग क्वेश्चंस में जाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चंस को ऐसा कन्वर्ट करना into this type of MCQs का टफ है। तो यहाँ पर जो है आपको ध्यान देना चाहिए कि आप शॉर्ट क्वेश्चंस को एमसीक्यूज़ में कन्वर्ट करना आसान होता है, तो वो क्वेश्चंस को कन्वर्ट करेंगे, ट्रू फॉल्स में डाल देंगे, कुछ ऐसा वैसा कर देंगे, तो इससे जो है आपके लिए टफ बन जाएगा क्वेश्चन और आप जो है पर फिर भी आप इसे जो है अच्छे से आंसर कर पाएंगे। तो आप यहाँ पर शॉर्ट क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे Organizer से और एमसीक्यूज़ को। अब इससे ज़्यादा जो है आपको अगर प्रैक्टिस करनी है तो आप अगर किताब के डेप्थ में जाते हैं तो अब उतना समय नहीं बचा है। अगर आपने गए हैं तो काफ़ी अच्छी बात है, पर अब आपका समय आया है क्वेश्चन प्रैक्टिस का। पर जब आप जाते हैं अपने क्वेश्चन किताबों के बैक में तो वहाँ पर क्वेश्चंस मिलते हैं, क्वेश्चन आंसर्स मिलते हैं, तो उसको तो प्रैक्टिस करने से जो है हमारा टाइम वेस्ट हो रहा है, क्योंकि हमें एमसीक्यूज़ को प्रैक्टिस करना है। तो आप एमसीक्यूज़ को प्रैक्टिस कर सकते हैं इन साइटों से। तो सबसे पहली जो साइट है जिसका आप मदद ले सकते हैं फॉर क्वेश्चन प्रैक्टिस, उसका नाम है एग्जाम वेदा। एग्जाम वेदा एक काफ़ी अच्छी साइट है और यहाँ पर आपकी पर्टिकुलर इंजीनियरिंग जो भी डोमेन है आप उसे सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद आपकी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे, काफ़ी क्वेश्चंस आपको दिखेंगे, आप उससे प्रैक्टिस कर सकते हैं। सेकंड जो सबसे अच्छी साइट हमें देखने को मिली है that is education forever. इस साइट पर भी जाकर जो है आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, काफ़ी क्वेश्चंस जो है आप प्रैक्टिस करने लायक यहाँ पर रहती है। अगर आप जो है काफ़ी एक्सट्रीम लेवल पर प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप जो थर्ड नंबर साइट को ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा, that is India Bigs dot com. इसमें हर इंजीनियरिंग डोमेन का ही आपको एमसीक्यू देखने को मिलता है, काफ़ी गेट क्वेश्चन भी आपको मिल जाएंगे, आप इससे प्रैक्टिस कर पाएंगे। अगर आपको किताबों की ज़रूरत है और आपको किताबें कम पड़ रही है तो आप ऑब्जेक्टिव बुक्स डॉट कॉम पर भी जाकर किताबें ले सकते हैं। और अगर आप इलेक्ट्रिकल डोमेन से हैं, ए, आप जो है इलेक्ट्रॉनिक्स डोमेन से हैं, तो आपको सबसे बेस्ट साइट जो आपको देखने को मिलेगी that is sand foundry dot com. Sand foundry में आपको काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक्स रिलेटेड स्टफ मिल जाते हैं, अलग डिपार्टमेंट के भी स्टफ मिलते हैं, तो आप इसकी उससे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे तो काफ़ी आने के चांसेस आपके बन जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये कुछ साइट्स थी जिनका जो है आपको एमसीक्यूज़ मिलेंगे। तो ये सारे रिसर्च करने के बाद मैंने आपको बताया। अगर आपने इन साइट्स का नाम लिख लिया है तो काफ़ी अच्छी बात है, पर मैं इन साइटों का कोई भी साइट लिंक नहीं करूँगा डिस्क्रिप्शन में, क्योंकि ये जो है स्पॉन्सर्ड नहीं है और किसी कारणवश अगर आप इसमें जाकर कुछ गलत इस्तेमाल करते हैं तो इसकी मैं कोई भी आपकी जिम्मेदारी नहीं ले रहा हूँ। मेरा काम है वीडियोज़ में आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देना और आपकी मदद करना। अगर आप इनका कोई भी गलत इस्तेमाल करते हैं तो इसमें मेरी कोई भी जिम्मेदारी नहीं है। अब फ्रेंड्स एट द एंड मैं आप लोगों को कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा जिससे जो है आपको सावधान रहना चाहिए ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन। सबसे पहले चीज़, आपको एग्जामिनेशन में कभी भी कोई नेगेटिव एटमॉस्फेयर क्रिएट नहीं करनी है, जिससे जो है आपका एग्जामिनेशन हो सकता है ख़राब हो जाए और आप जो है प्रिपरेशन लेवल से ही हट जाए। तो आप जो है नेगेटिव एटमॉस्फेयर प्लीज़ क्रिएट मत कीजिएगा एग्जामिनेशन में।
सेकंड, आपको आपको जितना आता है उस पर फोकस कीजिए, क्योंकि एट द एंड अगर आप देखते हैं कि आपको ज़्यादा नहीं आ रही है तो फिर आप डीमोटिवेटेड हो सकते हैं। तो आप उतना प्रैक्टिस करने की कोशिश कीजिए। अगर आपके Organizer का जुगाड़ आप कर पा रहे हैं तो ऑर्गेनाइजर्स को ज़रूर पढ़िए, और इतना तो पढ़ लीजिए जैसे कि पहले वाली पेजेस जो होती हैं और उसके बाद जो है एमसीक्यूज़। अब फ्रेंड्स मैं आप लोग को कुछ लास्ट में सेंटीमेंट्स बातें कहूँगा। यहाँ पर जो है आप लोग देख सकते हैं, ये मेरी पर्सनल ओपिनियन है कि यहाँ पर ऑनलाइन की वजह से टीचर्स को ऐसा लग रहा है कि वो काफ़ी अच्छा पढ़ा रहे हैं, क्योंकि वो जो है अभी भी सपने ख्यालों में काफ़ी अच्छी काम कर रहे हैं, क्योंकि दो चार तो टॉपर्स है वो मीट में खोलकर उत्तर दे देते हैं। पर फिर भी 99% 90% जो क्लासेस में स्टूडेंट्स होते हैं उनको ऑनलाइन में नहीं समझ में आता। अपनी अपनी राय होती है, पर अगर आप इसे अग्री करते हैं तो आप लिख सकते हैं, पर समझ में आता भी है तो ज़रा सा आता है। तो और किसी सब्जेक्ट में फॉर एग्जांपल इंटरेस्ट नहीं होता, स्टार्टिंग में हर सब्जेक्ट में हमें इंटरेस्ट होता नहीं है, तो अगर हम कॉलेज में जाते हैं तो पर्टिकुलरली ज़बरदस्ती बैठ जाते हैं तो कुछ ना कुछ समझ में आ ही जाता है। पर यहाँ पर जो है फॉर एग्जाम्पल क्या है कि इंटरेस्ट नहीं आता तो हम लोग स्किप करना शुरू करते हैं, दो चार स्किप करने के बाद कुछ भी नहीं समझ में आता है और क्लास जो है रुइंड हो जाती है। इस दौरान पे जो है काफ़ी सब्जेक्ट्स का जो है इनर नॉलेज आपको नहीं मिलता, पर इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। इस बार जो है आपको एग्जामिनेशन, आपको इन इन सोर्सेज से पढ़ाई करनी है, आपको अपना सब्जेक्ट चुन लेना है, उसके बाद आपको एमसीक्यूज प्रैक्टिस करनी है, इसके बाद जो है आपका एग्जाम गुड होगा। अगर मेरी बातें आपको पसंद आई तो गाइस वीडियो को में लाइक कीजिएगा, चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, और तब तक हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में मोर इन्फॉर्मेशन मोर अपडेट। आप जो है यहाँ पर सेकंड सेमेस्टर की Organizer डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स एक रिक्वेस्ट रहेगा बस, आप जब भी इसको शेयर करने जाएं तो बस इतना सोचिएगा कि हम जो है किसी और की मेहनत पानी में डाल रहे हैं। तो जो है अगर आप चाहें तो सिंपल से बिटली लगाने के बाद ये कोड लगा दीजिएगा अगर आप चाहें तो, इससे जो है आसानी से वो भी डाउनलोड कर पाएगा। कोई इशू नहीं है, आपको जैसा दिल करे वैसा कीजिए। तब तक हम लोग मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कहते हैं आपको अलविदा। आप हमें टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, हमारे इंस्टा हमारे Instagram पे हमें फॉलो कर सकते हैं, अपने प्रश्न पर्सनल क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, जितनी हो सके मैं आपकी मदद करूंगा। और जो है हम लोग तब तक के लिए कहते हैं आपको अलविदा। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल कीजिए सब्सक्राइब। तब तक हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कहते हैं आपको अलविदा, बाय।